नमस्कार दोस्तों, Auto Tuch चैनल की नई वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको दिखाने वाले हैं royal Enfield bullet 350 old model के rear shockup की अनबॉक्सिंग। दोस्तों ये royal enfield का जेन्युइन Spare Parts है जो आज हम आपको अनबॉक्स करके दिखाने वाले हैं। दोस्तों ये जो royal Enfield bullet 350 old model सन उन्नीस सौ बासठ में लॉन्च हुई थी, ये उस गाड़ी का rear shockup है। तो दोस्तों royal enfield आज भी इसके Spare Parts सेल करता है। तो दोस्तों वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। वीडियो के एंड में हम आपको इस rear shockup की प्राइस बताने वाले हैं, इसका Part Number बताने वाले हैं और अंदर से किस कंपनी का rear shockup आपको वेंडर सप्लाई में देखने को मिलता है, पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में हम देने वाले हैं। तो वीडियो के एंड तक बने रहिएगा और इसी तरह के बुलेट Old Model के Spare Parts की वीडियोस देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो दोस्तों ये rear shockup को हमने अनबॉक्स कर लिया है और कुछ इस तरह का rear shockup आपको royal Enfield 350 bullet old model का देखने को मिलता है। ऊपर से आपको क्रोम की जो कैप देखने को मिल जाती है, क्रोम फिनिश के साथ में आपको जो ये shockup कैप है shockup में लगी हुई देखने को मिल जाती है। आगे से और पीछे से, पीछे से कुछ इस तरह का आपको देखने को मिल जाता है। दोस्तों अगर वेंडर की बात करें तो गैब्रियल कंपनी के rear shockup को वेंडर सप्लाई में लिया गया है। देख सकते हैं गैब्रियल की ब्रांडिंग आपको देखने को मिल जाती है। देख सकते हैं गैब्रियल कंपनी से rear shockup को सप्लाई में लिया गया है। तो दोस्तों royal enfield अपने पार्ट्स खुद नहीं बनाती है, ये जो पार्ट्स रहते हैं कंपनी वालों से टाई अप रहते हैं, तो टाई अप के तहत ही ये पार्ट्स आफ्टर मार्केट में सेल किए जाते हैं। तो देख सकते हैं यहाँ पे कुछ Part Number वगैरह मार्किंग वगैरह की गई है और ये shockup एडजस्टेबल shockup है, तो इसको आप एडजस्ट कर, एडजस्ट कर सकते हैं। देख सकते हैं एडजस्टिंग सिस्टम इसमें दिया हुआ है, shockup को घुमा के ऊपर नीचे एडजस्ट आप कर सकते हैं अपने हिसाब से। दोस्तों ये rear shockup कुछ इस तरह का है जो कि royal Enfield bullet old model 350 CC का है, जो कि royal enfield आज भी इसके Spare Parts सेल करता है। दोस्तों ये एक साइड का shockup था, दूसरे साइड का shockup भी सेम ही रहता है। चलिए इसको भी हम ओपन करके आपको दिखा देते हैं। दोनों साइड एक ही shockup कंपनी वाले प्रोवाइड करवाते हैं। एक ही shockup आपका लेफ्ट राइट दोनों जगह पे लगने वाला है, मतलब कोई भी shockup कहीं भी लग जाता है, इसमें लेफ्ट राइट का कोई लोचा नहीं रहता है। तो इसमें भी हम आपको दिखा देते हैं, सेम ही shockup है दोस्तों। ऊपर से आपको ये बुश वगैरह सब लगे लगाए रहते हैं ताकि मैकेनिक भाइयों को फिटिंग करते वक्त कोई भी प्रॉब्लम का सामना ना करना पड़े। तो कंपनी वाले इस चीज़ को ध्यान में रख के सब चीज़ें आपको उसमें फिट करके देते हैं। खाली मैकेनिक भाइयों को rear shockup को खाली फिट करना रहता है। तो दोस्तों ये थे आपके royal Enfield 350 old model गाड़ी के rear shockup की अनबॉक्सिंग। चलिए दोस्तों इसकी हम प्राइस बता देते हैं कि कितने का आपको ये rear shockup देखने को मिलता है और इसका Part Number भी बता देते हैं ताकि आप सर्विस सेंटर में जाके Part Number से इस rear shockup को ऑर्डर कर सकें। चलिए दोस्तों इसका Part Number बता देते हैं और Part Number की बात करें तो इसका Part Number है one four two eight double zero slash B.
shock absorber quantity है वन पीस। और दोस्तों सिल्वर कलर की इसमें कैप लगी हुई है, तो इसमें डिस्क्रिप्शन में लिखा हुआ है सिल्वर। और दोस्तों यहाँ पे भी आपको एक क्यूआर कोड देखने को मिल जाता है और कस्टमर कोड दिया हुआ है, पार्ट नंबर तो यहाँ पे भी लिखा हुआ है। और एमआरपी की बात करें तो नौ सौ अस्सी रुपये का आपको एक शॉकअप देखने को मिल जाता है। और दोस्तों अगर सेट की बात करें तो उन्नीस सौ साठ रुपये में आपको रियर शॉकअप का सेट देखने को मिल जाता है। उम्मीद है दोस्तों वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you दोस्तों वीडियो देखने के लिए।